मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करेंगे with chapter number four that is linear differential equations with constant coefficients. Linear differential equation with constant coefficient होती क्या है? आपको उसमें डिपेंडेंट वेरिएबल दिखेगा। डिपेंडेंट वेरिएबल कौन सा है? यहाँ पे अगर ये इक्वेशन की बात करूँ तो ये जो y है ये डिपेंडेंट है, x कैसा है? इंडिपेंडेंट। फिर आपको दिखेंगे इसके डेरिवेटिव, ये डेरिवेटिव है, फर्स्ट ऑर्डर सेकंड ऑर्डर ऐसे देख सकते हैं, लेकिन डिग्री कितनी होगी? वन ही होगी, मतलब इनकी कोई पावर नहीं दिखेगी ऐसे। फिर इसने कहा लेकिन ये आपस में मल्टीप्लाई नहीं होंगे, y और d y by d x ऐसे y d two y by d x ये साथ नहीं दिखेंगे आपको कभी भी। और जो इनके आगे की टर्म होंगी ये भी क्या होंगी? कांस्टेंट रखी होंगी। तो हमें अब करना कैसे है इसको सॉल्व? जहाँ पे भी आपको d बाई डी एक्स मतलब फर्स्ट डेरिवेटिव दिखे उसको कैपिटल डी, सेकंड डेरिवेटिव को डी स्क्वायर, थर्ड डेरिवेटिव को डी क्यूब, एनथ को डी एन, ऐसे पुट कर देंगे। और आगे कैसे सॉल्व करना है ये हम एग्जाम्पल के थ्रू देखते हैं। जैसे देखिए ये वाली हमें दी है इक्वेशन, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, थर्ड डेरिवेटिव है तो इसकी जगह क्या रख देंगे डी क्यूब, सेकंड डेरिवेटिव की जगह डी स्क्वायर, फर्स्ट डेरिवेटिव की जगह डी रख देंगे, रख दिया। अब हम आगे लिखेंगे ऑक्सिलरी इक्वेशन। ऑक्सिलरी इक्वेशन क्या रहेगी, आपको देखो यहाँ तो वाई भी दिख रहा है ना साथ में, बाहर निकाला हुआ है वाई। क्यों निकाला वाई को बाहर? क्योंकि हमने इसको डी क्यूब पुट नहीं किया है, हमने इसको किया है विदाउट वाई को, तो वाई तो इसका मतलब बाहर है तभी तो ये पुट हुआ है। तो जब हम इस वाई को हटा देंगे यहाँ से, ये वाली इक्वेशन लिखेंगे, तब हम उसको क्या कहेंगे, ऑक्सिलरी इक्वेशन। अब जैसे ही ऑक्सिलरी इक्वेशन आएगी, ये तो क्यूबिक है तो आप इसके रूट्स निकालेंगे, अगर क्वाड्रेटिक होगी तो भी आप उसके रूट बताएंगे। तो जो भी ये रूट आएंगे, पहले को ले लेना एम वन, दूसरे को एम टू, तीसरे को एम थ्री, ऐसे जितने रूट आए उनको एम में लेते रहे। तो ये तीन रूट आ गए हैं, one two one by two, M one M two M three. अब हम आगे देखते हैं हमें ये सॉल्यूशन कैसे लिखना है। तो ये तीनों रूट कैसे हैं, देखो रियल है क्योंकि कोई आयोटा तो नहीं आया ना, जिसमें आयोटा आ जाता है साथ में, जैसे टू आयोटा ऐसे या फिर प्लस वन माइनस हो, तो उसको हम क्या कह लेते हैं, वो रूट कैसे हैं, कॉम्प्लेक्स हैं। लेकिन जिसमें ये आयोटा वाली टर्म नहीं होती है वो कैसे होते हैं, रियल। और तीनों आपस में कैसे हैं, अलग अलग है, कोई भी रिपीट नहीं हो रहा ना, तीनों आपस में कैसे हैं, अलग अलग है, तो इसलिए क्या लिख देंगे, डिफरेंट रूट्स। अब सॉल्यूशन कैसे लिखना है उसके लिए देखो आपको एक टेबल याद करनी है, वो ये टेबल है। अगर मेरे ये जो सारे रूट हैं ये रियल भी हो एंड डिफरेंट भी हो तो ये सॉल्यूशन बनेगा। इसको हम क्या बोलते हैं, कंप्लीट सॉल्यूशन। अभी अभी हमने सॉल्व किया था क्या, ऑक्सिलरी इक्वेशन, उसकी रूट्स निकाली है ना, जिसको मैंने नाम दिया है M one M two M three, तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन ऐसे बनेगा। अगर दो रूट इक्वल होंगी, देखो दिया है ना इसमें case two, M one is equals to M two are two real roots and other roots are real and distinct, कि दो सेम है लेकिन बाकी अलग है, तो ऐसे लिखना है।
ऐसे अगर इमेजनरी रूट आएगा तो ये लिखेंगे। अगर फिर हमारे पास इमेजनरी रूट है लेकिन कॉम्प्लेक्स फॉर्म में प्लस आयोटा प्लस आयोटा मतलब दो बार है, आर फोर इमेजनरी रूट्स, तो ऐसे लिखना है। तो अब इस केस में देखो कौन सा मैच कर रहा है। पहला रूट है M one, sorry one two one by two, तीनों अलग अलग है और रियल है, तो ये वाला है, तीनों रियल है एंड अलग अलग है। तो हमें कैसे लिखना है, C one plus sorry C one e raise to power first root into x plus C two e raise to power second root into x plus C three first e raise to power में एम थ्री एक्स प्लस, ऐसे करते करते जितने रूट हो वो लिख देंगे। तो अब यहाँ देखते हैं क्या लिखा है यहाँ पे, C one e raise to power first root क्या है, वन है, तो यहाँ पे एक्स के आगे क्या है, वन है, plus C two e raise to power two x plus C three e raise to power one by two x, ऐसे आ जाएगा। अब देखो एक और मैं बता देती हूँ जिसमें आपके कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है। जब हमने इसको सॉल्व किया तो ये रूट्स आए हैं, ये रूट्स मुझे कैसे दिख रहे हैं, कॉम्प्लेक्स रूट है क्योंकि आयोटा की टर्म है। तो सॉल्यूशन देखो किससे मैच करेगा, आप चल के देखते हैं। जब भी कॉम्प्लेक्स है फॉर्म, जैसे ये वाला क्या है, plus minus under root three iota, तो हमेशा रूट कैसी होती है, alpha plus minus iota beta form की होती है। यहाँ पे अल्फ़ा क्या है, ज़ीरो है, क्योंकि इसके आगे कुछ नहीं है ना प्लस के आगे, तो यहाँ क्या है, ज़ीरो। और बीटा क्या है मेरा, अब इसको मैच करूँ अगर मैं, तो बीटा है अंडर रूट थ्री। तो अब हम इसको मैच करके देखते हैं कि इसके लिए पहले देखते हैं क्या सॉल्यूशन दिया है। तो यहाँ पे दो रूट से पहले इस अंडर रूट थ्री आयोटा वाले के लिए देखते हैं। तो देखो इमेजिनरी रूट यहीं पे है, इसके लिए आ जाएगा क्योंकि इक्वल तो है ही नहीं दोनों, क्योंकि एक में थ्री आयोटा एक में टू आयोटा है, तो ये वाला आएगा। ये वाला मैच करो उससे, तो ये बनेगा zero plus iota under root three, मतलब बीटा की जगह पे क्या रखना है, रूट थ्री, और अल्फा की जगह पे zero, e raise to power zero, ये क्या बन जाएगा, वन। यहाँ पे आ जाओ, ये क्या बनेगा, C one cos under root three x plus C two sine under root three x, ये आ जाएगा। ये देखो आ गया है, इतनी वाली टर्म आ गई, ये इसके लिए थी। सिमिलरली ऐसे ही आप सॉल्व करोगे, ये वाली किसके लिए आएगी, इसके लिए आ जाएगी। बाकी इसके क्वेश्चन बिल्कुल सिमिलर हैं, ये आप ट्राई करें।